Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे Class 5 के EVS की वर्कशीट नंबर एक सौ उनहत्तर बी, और ये Class 5 की वर्कशीट और इसमें हम लोग सुपर सेंस के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे। और बच्चों, क्या आप जानते हैं कि जानवरों में भी देखने, सुनने और महसूस करने की शक्ति होती है? कोई जानवर मीलों दूर से शिकार को देख सकता है तो कोई हल्की सी आहट को भी सुन लेता है, और कोई जानवर अपनी साथी को सूंघ कर ढूंढ लेता है। जानवरों के लिए ये सब मुमकिन और उनकी इंद्रियों की वजह से ही हो पाता है, क्योंकि ये जो है जितने भी गुण हैं ये सभी सेंस से होते हैं, इंद्रियों से होते हैं। और हम जानते हैं कि पांच तरह की इंद्रियां होती हैं, जैसे दृष्टि, गंध, सुनना, स्पर्श और स्वाद के लिए आँख, कान, नाक, जीभ और त्वचा। तो जानवरों के पास हमारी ही तरह दृष्टि, गंध, सुनना, स्पर्श और स्वाद जैसी इंद्रियां होती हैं। यही इंद्रियां उन्हें अपनी आसपास की परिस्थितियों के बारे में जानकारी प्राप्त करने में मदद करती हैं। जैसे आपको जानवरों की इन्हीं इंद्रियों से परिचित कराने के लिए आइए पढ़ते हैं एक मज़ेदार कविता। तो यहाँ एक कविता है, एक सुहावनी सुबह जंगल की, चहचहा रही थी चिड़िया चीं ची, सब सुबह का ले रहे थे मजा, डर किसी का नहीं था जरा। अचानक शोरगुल की आवाज़ आई, सबको लगा कि जरूर कोई आफत है भाई। लंगूर कूदने लगा एक डाल से दूसरी डाल, देता जा रहा था सबको खतरे का हाल। जमीन के कंपन से सांप ने महसूस किया डर, अपने अंदाज में वो चिल्लाया भागो अपने घर। चींटियों ने भी फटाफट से बनाई अपनी कतार, डर से वो भागी जाना था नदी के पार। पूरे जंगल में अचानक मच गई थी खलबली, बाघ निकला शिकार पर जब ये बात पता चली। तीखी नजरों से ढूंढ रहा था वो अपना शिकार, खतरा भांप गए थे सब चाहे हिरण हो या सियार। मानो जैसे सब नींद से जाग गए, बाघ के डर के कारण सब घर भाग गए। बाघ सोचने लगा कि अब शिकार कैसे कर पाऊंगा, किस जानवर को खाकर अपनी भूख मिटाऊंगा।
दिन बीत गया, अब रात होने लगी, बाघ की सारी उम्मीद अब खोने लगी। उल्लू जी जब जा, अब जागे क्योंकि रात हो रही थी, सबकी जुबां पर दिन भर की बात हो रही थी। उल्लू दंग था जब सबने आप बीती सुनाई, फिर अचानक से बोला, स्लोथ कहाँ है भाई? कोई बोला, वो पत्ते खाकर आनंदित हो रहा होगा, किसी पेड़ पर उल्टा लटका सो रहा होगा। तो ये बहुत ही अच्छी कविता थी। अब इस कविता के माध्यम से हम इंद्रियों की बातें जानेंगे। तो बच्चों, यहाँ प्रश्न है कि जैसा कि आपने कहानी से जाना कि विभिन्न जानवरों की इंद्रियों की विशेषताएं भिन्न होती हैं, अब आप इन्हीं विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। जैसे यहाँ है, हिरण के किसको देखकर होश उड़ गए? तो बाघ को देखकर, ए का उत्तर होगा बाघ। ठीक, उसके बाद बी है, लंगूर ने जानवरों को किस तरह संकेत किया? तो कूद कर, लंगूर ने कूद कर जानवरों को संकेत दिया। उसके बाद सी है कि स्लॉथ के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए अपनी पाठ्य पुस्तक के पाठ एक में से पढ़कर चार से पांच पंक्तियां लिखिए। तो चलिए स्लॉथ के बारे में सी का उत्तर मैं आपको बता दूं। स्लॉथ भालू की तरह एक जीव होता है, यह दिन में सत्रह घंटे सोता है और इसकी उम्र चालीस वर्षों की होती है। तो आप इसके उत्तर में यही बातें लिखेंगे। अब चलिए पुनः वर्कशीट पर नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न डी है कि उल्लू किस समय सोता है? तो उल्लू रात के समय सोता है। उसके बाद है प्रश्न ई, सांप किस प्रकार खतरा महसूस करता है? तो सांप जमीन के कंपन से खतरा महसूस करता है। किस प्रकार करता है? कंपन से। और फिर एफ है, ऐसे दो जानवरों अथवा पक्षियों के नाम लिखिए जो हमारी भाषा समझ सकते हैं। तो एक हमारी भाषा हाथी बहुत अच्छी तरह से समझता है और दूसरा तोता। यह दो ऐसे हैं जो हमारी भाषा समझते हैं। और नेक्स्ट प्रश्न है, पता कीजिए और अपनी कॉपी में लिखिए कि नीचे दी गई कौन सी वस्तुओं की गंध आपको और आपके परिवार के सदस्यों को पसंद है और नापसंद है। तो सबसे पहले पसंद आने वाली चीज़ देख लीजिए कि गुलाब का गंध पसंद है, दूध का गंध पसंद है, परफ्यूम पसंद है और हींग का गंध भी पसंद है। तो ये पसंद आने वाली हैं। अब कलर चेंज कर लेते हैं और पर्पल कलर से जो होगा वो नहीं पसंद आने वाली। तो मिट्टी का गंध पसंद नहीं आता है, पेट्रोल का गंध पसंद नहीं आता है, कुछ लोगों को प्याज का गंध पसंद आता है, कुछ लोगों को नहीं आता है। इसी तरह चीकू का गंध सबको पसंद आता है तो चीकू करेंगे और प्याज में भी आप करेंगे क्योंकि प्याज खाते हैं इसलिए इसका गंध पसंद में आता है। तो इस तरह से आप इसको लिख लेंगे पसंद और नापसंद वाले। तो इसी के साथ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है और मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में। Thank you.